और फ्रेंड्स ठीक ठाक सब। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा अमेरिका के केजरीवाल प्रो मैक्स। आप कहोगे हैं केजरीवाल अमेरिका ही पहुंच गया? केजरीवाल नहीं, केजरीवाल का भी एक अपग्रेडेड वर्जन, मतलब केजरीवाल उसके सामने कॉपी लगने। आप सोच रहे होंगे कौन है वो, तो वो है अमेरिका के फॉर्मर प्रेसिडेंट बराक ओबामा। पूरा नाम है इनका बराक हुसैन ओबामा। ओबामा के बारे में मैंने पहली बार सुना था जब मैं मेरे ख्याल से छठी सातवीं क्लास में था, तो कहीं अखबार में या असेंबली में जब चल रही थी हमारी वो वर्ड ऑफ गॉड, तो उसमें उन्होंने बताया कि बराक ओबामा बिकम्स the फलानवा प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट। तब तक मुझे पता भी नहीं था कि अमेरिका को यूएसए कहते हैं और उसकी फुल फॉर्म क्या हो। पर वो ऐसा मार्केट में जो चल रहा था, जो बताया गया, तो सुन के खुशी सी हुई। खुशी किस बात पे हुई कि ओबामा राष्ट्रपति बन गया, तो ओबामा कौन सा मेरी मौसी का लड़का है। पर खुशी इस बात की थी कि ओबामा काला है, मतलब ओबामा के राष्ट्रपति बनने पे ये बड़ा एम्फेसाइज करके बताया जाता था कि अश्वेत राष्ट्रपति बना। अब मुझे क्यों अच्छा लगा, तो एक तो जैसे जो 200 साल अंग्रेजों ने हमारे साथ किया, तो उससे एक हमारे सबकॉन्शियस माइंड में कहीं ना कहीं एक बैठ ही गया है कि साले जो अंग्रेज होते हैं, जो गोरे, अंग्रेज का मतलब हो गया हमारे लिए गोरे, तो ये बड़े हरामी टाइप हो। तो मैं चलो कोई तो हम जैसी शकल सूरत का आदमी अमेरिका पहुंचा। ये ओबामा के बारे में जो मेरी छवि थी, जो मैं ओबामा को समझ। फिर धीरे धीरे मैं बड़ा होने लगा, फिर कहीं मुझे एक आर्टिकल दिखा, तो उसमें कहीं चल रहा था कि भाई ओबामा का रिलीजन, ओबामा का जो ये पूरा नाम मैंने बोला बराक हुसैन ओबामा, आप में से ही बहुत सारे लोगों को इसका ये पूरा नाम नहीं पता हो। तो ये था मेरा ओबामा से जो पहला इंट्रोडक्शन। उसके बाद फिर टाइम बीतता गया, फिर मुझे कहीं कोई आर्टिकल मिला, फिर मैं पढ़ने लगा, तो मुझे पता लगा कि ओबामा का पूरा नाम है बराक हुसैन ओबामा। तो मैं कहा यार हुसैन तो ये भाईजान का होता है, और ओबामा का रिलीजन क्या है, इसने कहीं खुल के ऐसा बोला नहीं है। इसने एक जगह बोला था कि I am Christian by choice, पर अमेरिका का एक बहुत बड़ा धड़ा है जो ये कहता है कि ओबामा मुस्लिम। अब ये मेरे लिए भी एक सरप्राइजिंग फैक्ट था, क्योंकि मुझे नहीं था कि भाई ओबामा मुस्लिम हो सकता है। खैर ये तो ओबामा के बारे में चला। अब ओबामा का जो पूरा कैंपेन था वो ऐसा ही था कि ओबामा जो है न्यू काइंड ऑफ पॉलिटिक्स लेके आया है, कंप्लीटली ओपन है। इसका कारण क्या है कि ओबामा जब ये कैंपेन कर रहा था 2006-7 में, तो इसने कहीं स्पीच देते हुए बोला कि मैंने हाई स्कूल में drugs.
I made bad choices. I got high without always thinking about the harm that it could do.
अब ये सुनते ही अमेरिका वाले पागल हो गए खुशी से कि ओ my God, क्या प्रेसिडेंट आ गया, सच बोल गया। मतलब ऐसा कौन बोलता है कि मैंने ड्रग्स किया, पर ओबामा बोल गया। तो मैं तो बड़ा ट्रांसपेरेंट है, ट्रुथ बोलने वाला है, ऐसा राष्ट्रपति है। पर क्या सही में ओबामा ने हाई स्कूल में ही ड्रग्स किया था, उसके बाद नहीं किया था? ये मैं बताऊं, उससे पहले आप एक और अमेरिका के फॉर्मर राष्ट्रपति का किस्सा सुनो, जिससे आपको अमेरिकन कल्चर क्या है वो पता लग जाएगा। हम लोग अपने यहाँ सत्यमेव जयते लिखते हैं, पर हम मानते नहीं है, बोलने पे बोलते हैं टू नाइनटी फाइव ए लग जाए, ऐसा हेट स्पीच बोलने लगे अब तो सच बोलने को हमारे यहाँ के मियाँ लॉर्ड। अमेरिका में एक राष्ट्रपति हुए बिल क्लिंटन, जिनको ऐसे हम आमतौर पर बोलते हैं कि बड़ा बिल क्लिंटन हो रहा है जब वो इंग्लिश बोल। तो व्हाइट हाउस में कुछ बच्चे एज ए इंटर्न सेलेक्ट हुए थे, तो उसमें एक लड़की थी, उसका नाम था मोनिका लेविंस्की। तो भाई वो इंटर्नशिप खत्म हुई, फिर वो परमानेंट इंप्लॉई हो गई व्हाइट हाउस। बिल क्लिंटन का उस लड़की के साथ अफेयर। ये बात जब मार्केट में आई तो भाई क्लिंटन को इंपीच करने के लिए सब चला। तो जूरी के सामने जब पूछा गया तो बिल क्लिंटन से पूछा गया कि भाई तुम्हारा कोई रिलेशन था क्या मोनिका लेविंस्की से, तो बिल क्लिंटन ने साफ मना कर दिया कि there is not a sexual relationship, an improper sexual relationship और any other kind of improper relation, ये इसने ऐसा बोल दिया। पर फिर बाद में चीजें अदरवाइज प्रूफ हो गई और ये आया कि भाई मोनिका लेविंस्की और ये बिल क्लिंटन का ब्लो जॉब बहुत ज्यादा वायरल हुआ, मोनिका गेट नाम से जाना जाता है। अब अमेरिका वालों को दिक्कत इस बात से नहीं थी कि ये ब्लो जॉब वाला कांड हुआ था, उनको दिक्कत इस बात से थी कि इसने हमसे झूठ क्यों बोला। तो अमेरिका वाले सच को इतना मान, मानते थे, कह सकते हैं अभी की सिचुएशन देख के जिस हिसाब से बाइडन ने रेड मारी है, बट ये था अमेरिका का मोटा। अब आते हैं हम ओबामा पे कि क्या उसने केवल हाई स्कूल में ड्रग्स किया था। तो फॉक्स न्यूज के एक फॉर्मर एंकर हैं टकर कार्लसन, उनके कई मीम्स भी वायरल होते हैं हॉलीवुड मूवीज वगैरह में भी। उन्होंने भी इंडिपेंडेंट अपना शुरू किया ट्विटर पर, तो उन्होंने एक बंदे का लैरी सिंक्लेयर का इंटरव्यू किया, जिसमें लैरी सिंक्लेयर ने यह बताया कि बराक हुसैन ओबामा ने लैरी के साथ कोकीन ली थी, सेक्स किया था और दो बार। फिर उसके बाद बहुत सारे अखबारों में उस वीडियो के बिहाफ पे आर्टिकल्स छपे। फिर मैं थोड़ा खोजने लगा तो भाई इस बंदे ने, लैरी सिंक्लेयर ने एक किताब लिखी है, उसका लिंक डाल दूंगा स्क्रीन पे, आपको दिख रही है, आप चाहें तो खुद भी डाउनलोड करके पढ़ सकते। इसमें क्या हुआ था कि 5 नवंबर 1999 को लैरी सिंक्लेयर जो है अपने एक दोस्त की ग्रेजुएशन डे सेरेमनी के लिए गया था। इलिनॉयस कोई करके जो स्टेट है, पता नहीं मुझे तो प्रोनाउंस करना भी नहीं आता। तो जब ग्रेजुएशन डे वाली वो हो गई सेरेमनी, तो उसके बाद ये सब लोग सेलिब्रेट करने बाहर गए। तो इन लोगों ने एक टैक्सी बुलाई। टैक्सी जो चलाने वाला बंदा था उसका नाम था जागिर मुल्तानी और गाड़ी थी लिमोजिन। ये लोग गए, इन लोगों ने पार्टी वार्टी की, अपना खा पी के चले आए। तो वापसी आते टाइम लैरी ने इसको मुल्तानी को कहा कि भाई मुझे गाड़ी कल भी। मुल्तानी ने कहा ठीक है। 6 नवंबर 1999 को मुल्तानी अपनी गाड़ी लेके टाइम पे पहुंच गया इसके होटल के सामने। लैरी सिंक्लेयर का जो दोस्त था जिसकी ग्रेजुएशन डे सेरेमनी थी, उस दिन उसके साथ वो नहीं आया। तो लैरी गाड़ी में बैठा, उसने बैठ के मुल्तानी से कहा यार कि मेरा दोस्त नहीं आ रहा है, तो तुम किसी को जानते हो क्या जो मुझे शिकागो घुमा दे और मेरे साथ पार्टी वार्टी कर ले? तो उसने कहा हाँ मैं जानता हूं, मेरा एक दोस्त है बैरी। मैंने कहा ठीक है। तो भाई ये गए ड्राइव करके, क्लब के बाहर गाड़ी रुकी, तो वहां पे मुल्तानी भी बाहर निकला, लैरी भी निकला और सामने एक बंदा खड़ा था पतला सा लंबा सा, और उसको इंट्रोड्यूस कराया मुल्तानी ने कि he is my friend Barack Obama. ठीक, फिर ये दोनों अंदर गए क्लब में, इन्होंने दो तीन पैक वैक लिए। उसके बाद लैरी ने बोला ओबामा से कि यार मैं ना थका थका फील कर रहा हूं, मुझे कोक चाहिए, कोकीन जगने के लिए, कहीं मिलेगी क्या? तो ओबामा ने कहा हाँ मिल जाएगी। तो ओबामा और लैरी उस होटल से बाहर निकले, उस जो भी क्लब था, और गाड़ी में बैठे। ओबामा ने लैरी के फोन से किसी को फोन किया और फिर ड्राइवर को बताया वहां चल, आधे घंटे की ड्राइव हुई। फिर ओबामा बाहर निकला, लैरी ने ओबामा को ढाई सौ डॉलर दिए और ओबामा आठ बॉल्स ऑफ कोकीन लेके वापसी आए। फिर ये गए क्लब में, इन्होंने कोकीन मेरे ख्याल से एक स्नॉट होती है, एक स्मोक होती है, स्नॉट जो वैसे करके सूंघते हैं और स्मोक तो वो जो रोल करके पीते होंगे। लैरी ने स्नॉट की और ओबामा ने स्मोक की, और ओबामा ने कहा कि smoking cocaine makes me harder and hornier long. उसके बाद ये कोकीन वोकीन पीन लोगों ने, फिर लैरी ने ओबामा को ब्लो जॉब दिया। ये बात है छह तारीख छह नवंबर 1999। फिर ये चले गए अपने अपने घर। फिर सात तारीख को लैरी के होटल की बेल बजती है, इसने गेट खोला तो देखा फिर ओबामा है, तो अंदर आया वो बैठे, तो लैरी ने बोला कल की कुछ कोकीन बची है। फिर वही स्नॉट स्मोक हुआ, फिर वही ब्लो जॉब हुआ। उसके बाद ये दोनों चले गए, मतलब फिर कभी नहीं। अब जो ओबामा ने अपने इलेक्शन कैंपेन के टाइम पे बोला था कि मैंने हाई स्कूल में ड्रग्स किया था, उसके बाद नहीं किया, तो भाई ये जो घटना है तो 1999 की है। तब ओबामा जो हैं वो दसवीं क्लास में तो नहीं थे, हाई स्कूल में नहीं थे। ओबामा की एज थी 38 साल और वो इलिनॉइस स्टेट के सीनेटर ठीक। अब ओबामा है, ये जो पॉलिटिशियन है, ये लैरी को कब पता लगा? जब उसने 2014 में टीवी डिबेट में देखा तो इसे पता लगा कि यार ये जिस बंदे के साथ मैंने ये सब किया था वो तो पॉलिटिशियन है। फिर लैरी ने ओबामा का 2007 वाला वो भाषण देखा जिसमें वो कह रहा है कि मैंने हाई स्कूल के बाद ड्रग्स नहीं किया। तो लैरी ने बोला कि यार ये झूठ क्यों बोल रहा है? तो उसने सितंबर में ओबामा फॉर अमेरिका और एकेपी मैसेज एंड मीडिया करके कोई कंपनी थी, ये दोनों ही ओबामा का पूरा कैंपेन रन कर रहे थे। इनको कॉल किया, इनसे संपर्क किया, इनसे बोला कि भाई जो ओबामा बोल रहे हैं यार ऐसा तो नहीं है, ओबामा ने मेरे साथ कोकीन ली है, वो भी दो बार ली है, मतलब कि मुझे तो बेचा है उन्होंने ड्रग्स, मतलब लेके आए हैं और उस टाइम पे ये सीनेटर थे, तो ये बात है। और ओबामा से आप बोल दें कि वो इसको एडमिट कर लें, इसको छुपाएं नहीं। तो इन दोनों ने ओबामा फॉर अमेरिका और एकेपी वालों ने बोला कि ठीक है भाई, क्या नाम, ओबामा जो है जल्दी ही आपसे बात करे, ठीक, और हम आपको बताएंगे क्या हुआ। जब लैरी ने 2007 के जिस टाइम पे ये ओबामा फॉर अमेरिका और एकेपी मीडिया वालों से बात करी, उसके कुछ दिनों बाद इसके पास एक बंदे का फोन आया। इसने पूछा कि कौन, तो उस बंदे ने अपने को खुद को एज अ मिस्टर यंग इंट्रोड्यूस, और उसने पहला सवाल लैरी से पूछा कि mister Larry, why didn't you ask senator Obama to come clean about the sexual encounters the two of you had in 1999। अब भाई लैरी का थोड़ा दिमाग वैसा हुआ, कान खड़े हुए कि यार ये सेक्सुअल एनकाउंटर की बात तो मैंने ओबामा फॉर अमेरिका वालों को बताई नहीं थी, इस बंदे को कैसे पता। फिर इसने जो यंग था डोनाल्ड यंग, इसने एक हफ्ते बाद फिर फोन किया। अब की इसकी टोन बदली हुई थी, इसने लैरी को चेताते हुए बोला कि देख भाई लैरी, ओबामा कुछ भी एडमिट करने नहीं जा रहा है और मुझे बुरा लग रहा है कि ओबामा ने मुझे यूज किया तेरे से इंफॉर्मेशन निकालने के लिए कि तूने ये बात किस किस से शेयर की। फिर उसने बताया कि क्या नाम, मैं और ओबामा जो हैं हम लवर्स हैं और इसकी जानकारी जो हमारे चर्च के रेवरेंड जर्मिया राइट हैं उनको भी ये बात पता, ठीक। अब ये सब बातचीत होने लगी होने लगी। फिर नवंबर 2007 में उसी टाइम पे एक लैरी ब्लैंड नाम का आदमी था, उसकी हत्या हो जाती है। और ये जो डोनाल्ड यंग था जो इसे फोन कर रहा था लैरी सिंक्लेयर को, इसकी भी 23 दिसंबर 2007 में गोली मारकर हत्या कर जाती है। इन दोनों के ही जो वो लैरी ब्लैंड मारा था वो भी उसी चर्च का मेंबर था जिसका ओबामा 20 सालों तक मेंबर रहा। और डोनाल्ड यंग ने तो बोला ही था कि मैं इसका सेक्सुअल पार्टनर रहा हूं, मैंने इसे पेनिट्रेट भी किया था और मेरे इसके रिलेशन है या हमारे चर्च के रेवरेंड जर्मिया राइट को पता, ठीक। अब ये जब सब हो गया तो ये जो बंदा है लैरी सिंक्लेयर, अच्छा डोनाल्ड यंग अभी मरा नहीं था, उसके मर मतलब एग्जैक्ट रिपोर्ट नहीं आई थी उसकी डेथ की, उससे पहले ही चर्च के रेवरेंड राइट ने घोषित कर दिया कि ये मर गया। अब लैरी ने जो शिकागो पुलिस थी उसे भाई एक पूरी कंप्लेन वम्प्लेन लिख के दी कि भाई ऐसे ऐसे है, एक पूरा एफिडेविट, उस पर कोई कार्रवाई नहीं। फिर इसने लैरी ने सोचा कि मैं पब्लिक, इसने कुछ न्यूज़पेपर वालों से बात की, पर जब भी मतलब होता है कि जैसे कल इंटरव्यू होना है, एंड टाइम पे इंटरव्यू कैंसिल हो जाता। फिर लैरी सिंक्लेयर ने यूट्यूब पे तीन साढ़े तीन मिनट की कोई वीडियो रिकॉर्ड करके डाल दी। उसके बाद इसके पास लाइन लग गई मीडिया वालों की और ये सब होने लगा। फिर आप ये किताब जब खरीद के पढ़ेंगे तो इसमें बहुत कुछ है कि कैसे लैरी को हॉन्ट किया गया, पॉलीग्राफ टेस्ट के नाम पे बुलाया गया, फिर उसको मतलब नकली पॉलीग्राफ टेस्ट लेके गलत रिजल्ट बताए गए, अरेस्ट हुआ। और लैरी का पास्ट जो है बड़ा ट्रबल वाला था, मतलब ये एडिक्ट था, जेल में भी रहा, इसने खुद अपनी किताब में भी लिखा है। और ये कह रहा मुझे ओबामा से कुछ नहीं चाहिए, बस मुझे ये चाहिए था कि ओबामा सच बोल दें कि उन्होंने मेरे साथ कोकीन ली थी, मुझे कोकीन बेची थी और मेरे साथ उन्होंने सेक्सुअल रिलेशन में वो थे, मेरे साथ उन्होंने सेक्स किया था, इनडायरेक्टली ओबामा भी गए थे, बट ओबामा ने कभी इस चीज के बारे में बात ही नहीं। आज भी लैरी सिंक्लेयर जिंदा है, आप चाहें तो टकर कार्लसन वाला वो 50 मिनट का इंटरव्यू देख सकते हैं, वरना ये किताब है, किंडल का जिन पे अनलिमिटेड वाला सब्सक्रिप्शन होगा, वो फ्री में डाउनलोड करके पढ़ भी सकते। तो दोस्तों ये तो कहानी थी अमेरिका के केजरीवाल अल्ट्रा प्रो मैक्स। अगली वीडियो में आपको किसी और की कहानी सुनाएंगे, तब तक के लिए बने रहिए साथ में। नया चैनल है, दोस्तों से भी सब्सक्राइब कराइए, पिछले वाला डिमोनेटाइज्ड है और साथ में उसकी रीच के भी एल लगा रखे हैं यूट्यूब वालों ने, कह रहे हैं हम हेट स्पीच करते हैं, तो आप इसी को प्रमोट कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय श्री राम।